Hi guys and welcome back to the channel. आज मैं आपको Infosys की काफ़ी अच्छी सर्टिफिकेशंस के बारे में बताऊंगी। सबसे पहले ये बिल्कुल फ्री हैं। दूसरा, इनमें आपको एक सर्टिफिकेट भी मिलता है जिसके ऊपर Infosys का नाम भी है। थर्ड, इनके लिए आपको बहुत ज़्यादा टाइम डिवोट करने की ज़रूरत नहीं है, ये तीन से चार घंटे में कंप्लीट की जा सकती हैं। फोर्थ, आप इन्हें अपने फ़ोन से भी कंप्लीट कर सकते हो। और फिफ्थ, ज़्यादातर स्टूडेंट्स को इनके बारे में पता नहीं है। जब मुझे इन सर्टिफिकेशंस के बारे में पता लगा तो मैंने इनके पेज पे जाके एनालिटिक्स को चेक किया और वहां पर लिखा था कि सिर्फ फोर्टी थाउजेंड विजिट्स हुए हैं इस पर्टिकुलर पेज के ऊपर, which was very surprising because जब मैंने इन सर्टिफिकेशंस को अटेम्प्ट किया तो मुझे इनकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी। So let me share about Infosys Springboard platform and the young professional certifications by Infosys. Basically ये Infosys का एक इनिशिएटिव है जिसमें वो इंडिया के यूथ को डिजिटल स्किल्स इम्पार्ट करने के लिए कुछ कोर्सेज बनाते हैं। इस प्लेटफॉर्म के होम पेज पे टॉप पे ही बहुत सारी मूविंग इमेजेस दिखेंगी। इसमें ऑलमोस्ट फोर्थ फिफ्थ नंबर पे मुझे यंग प्रोफेशनल सर्टिफिकेशंस के बारे में पता चला था। जब मैंने इस पे क्लिक किया then I found out कि Infosys ने ऐसी सेवन सर्टिफिकेशंस निकाली हैं in a variety of fields, जिससे आपको नीश इंडस्ट्रीज के बारे में पता लगेगा और उन नीश इंडस्ट्रीज में टेक्नोलॉजी कैसे यूज की जा सकती है उनकी इंफॉर्मेशन पता लगेगी। सो, ये सात सर्टिफिकेशंस हैं: Python, Java, banking, internet of things, retail, capital markets और हेल्थ केयर में। इसमें से करंटली जब मैं ये वीडियो बना रही हूँ तब सिर्फ हेल्थ केयर वाली सर्टिफिकेशन अवेलेबल नहीं है, बाकी सिक्स सर्टिफिकेशन यहाँ पे अवेलेबल है। जैसे मैंने भी दो सर्टिफिकेशन अटेम्प्ट की थी जो मुझे काफी अच्छी लगी। पहली है रिटेल की एंड दूसरी सर्टिफिकेशन जो मैंने अटेम्प्ट की थी वो थी कैपिटल मार्केट्स की। तो अब मैं आपको कैपिटल मार्केट्स वाली सर्टिफिकेशन का एग्जाम्पल लेके बताती हूँ कि इसे अटेम्प्ट करके सर्टिफिकेट को कैसे पाया जाता है। तो जब आप इसके ऊपर क्लिक करोगे then आपको एक ये पेज दिखेगा। इसमें आप हल्का सा स्क्रॉल डाउन करते हो तो आपको टेबल ऑफ कंटेंट्स दिखाई देता है, which is the syllabus of this particular course. उसके बाद आप टॉप पे गिवन स्टार्ट बटन पे क्लिक करके इसकी वीडियोस देखना शुरू कर सकते हो। सबसे अच्छी बात इन वीडियोस के बारे में ये है कि इसमें जो भी पर्सन बोल रहा है वो एक इंडियन है, उसकी इंग्लिश काफी सिंपल लैंग्वेज की इंग्लिश है। वो इंग्लिश हमारी समझ में आनी काफी ईजी है एज कंपेयर टू जब हम किसी भी और पोर्टल पे कोर्स करते हैं जैसे कोर्सेरा या यूडेमी। कई बार ऐसा होता है कि वो इंग्लिश हमें समझ में नहीं आती। जब आप एक बार सारी वीडियोस देख लोगे उसके बाद एंड में एक क्विज होगा। फॉर एग्जाम्पल ये कैपिटल मार्केट्स में जो क्विज है इसमें नाइन क्वेश्चंस हैं और अगर मैं एट क्वेश्चंस या नाइन क्वेश्चंस ठीक करती हूँ सिर्फ तभी I will be able to clear this particular exam. Generally क्या होता है कि हम किसी भी कोर्स में फटाफट से वीडियोस को आगे करके क्विज ले लेते हैं एंड then हमें सर्टिफिकेट मिल जाता है। But I would not at all recommended specially for this course, because अगर आप वैसा करते हो तो आपकी प्रोग्रेस नोट नहीं होगी। आपको सारी वीडियोस अच्छे से देखने के बाद ही अपने प्रोग्रेस को मार्क करना पड़ता है एंड then quiz देने के बाद आपकी 100% प्रोग्रेस अकाउंट होती है। दूसरी बात, इस प्लेटफॉर्म का इंटरफेस थोड़ा सा स्लो है। व्हाट दैट मीन्स इज कि आपकी प्रोग्रेस साथ साथ में नोट नहीं होती, उसमें टाइम लगता है। मुझे एक इशू फेस हुआ था इस सर्टिफिकेशन को करते समय कि मैंने सारा का सारा सर्टिफिकेशन कंप्लीट करने के बाद क्विज भी दे दिया, क्विज को पास भी कर लिया, लेकिन फिर भी मुझे कहीं पे भी सर्टिफिकेट को डाउनलोड करने का ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा था। मैंने इनकी सपोर्ट टीम को एक ईमेल भी लिखा, जिसके बाद मुझे ये पता लगा कि जब आपने 100% कोर्स कंप्लीट कर लिया हो, उसके 48 टू 72 आवर्स के अंदर आपको वो सर्टिफिकेट विजिबल होगा जिसे आप डाउनलोड कर सकते हो। अब जिस टाइम पे ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ और जिस टाइम पे ये पब्लिश होगी उसके बीच में काफ़ी टाइम है, तो अगर मुझे मेरा वो सर्टिफिकेट डैशबोर्ड पे विजिबल हो जाता है तो मैं उसे डाउनलोड करके आपके सामने शो कर दूंगी। साथ ही साथ और भी अच्छी बात यह है कि ये एब्सोल्युटली फ्री हैं और इसमें जो सर्टिफिकेट है उस पर Infosys का मेंशन होने के कारण ये आपकी प्रोफाइल में वैल्यू भी ऐड करेगी। सो, इन कुछ रीजंस की वजह से I wanted कि मैं आपके साथ ये कोर्सेज के लिए ज़रूर शेयर करूं। Thank you so much for watching this guys and all the very best.